हेलो एवरीवन, आज है थर्टीन मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Hindustan Aeronautics के बारे में। देखिए, डिफेंस सेक्टर की काफ़ी दमदार कंपनी है ये और पिछले कुछ टाइम में देखा जाए तो शेयर प्राइस में काफ़ी बड़ी तेज़ी हमने देखी है। कंपनी के कल क्वार्टर फोर के नतीजे सामने आए हैं, जिसके बारे में इस वीडियो में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शेयर अभी ट्रेड कर रहा है दो हज़ार नौ सौ पिचहत्तर रुपये के आसपास। कल हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली ज़रूर थी, तकरीबन डेढ़ परसेंट की गिरावट थी। पिछले एक महीने में देखा जाए तो अच्छा ग्रोथ है, दो हज़ार सात सौ पचहत्तर से बेहतर तेज़ी बनी, तकरीबन पाँच परसेंट का जंप हमें यहाँ पर देखने को मिला है। लेकिन अगर एक साल की बात करें तो पचासी परसेंट का ग्रोथ है, बेहतर तेज़ी है। और हर एक बड़ी रफ्तार के बाद एक रेंज आया ज़रूर था जहां पर ये गिरावट के साथ कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट किया, लेकिन उसके बाद एक बड़ी रफ्तार के लिए तैयार भी हुआ। अभी जो इनके रिजल्ट्स आए हैं वो उतने अच्छे नहीं हैं और उतने बुरे भी नहीं हैं, लेकिन हाँ, शेयर में जब खुलेगा, मंडे को जब बाज़ार खुलेगा तो थोड़ा सा करेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है और उसी करेक्शन में खरीदारी के मौके भी बन सकते हैं। कंपनी पाँच साल में अगर देखा जाए तो बेहतर रफ्तार पकड़ी और अपने ऑल टाइम हाई पे बैठा हुआ है। शानदार तेज़ी देखने को मिली है और इस बीच कोरोना काल में ये पाँच सौ तैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। वहाँ से अगर हम मूव देखें तो काफ़ी बेहतर मूव देखने को मिला है और अपने ऑल टाइम हाई पर बैठा हुआ है। ये सरकारी कंपनी है और डिफेंस से जुड़ी हुई कंपनी है। पिछले कुछ महीनों में काफ़ी बड़े बड़े डिफेंस के जो प्रोजेक्ट है वो इस कंपनी को मिलते हुए नजर आए। अगर हम बात करें कंपनी को लेकर तो इनके जब सबसे पहले अगर हम बात करें इनके रेवेन्यू को लेकर तो रेवेन्यू में जंप आया ज़रूर है, तकरीबन आठ परसेंट की तेज़ी आई है इनके रेवेन्यू में, जो इस बार तकरीबन बारह हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू देखने को मिला है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास हुआ करता था। अगर प्रॉफिट की बात करें तब थोड़ा सा डिक्लाइन है, प्रॉफिट में डिक्लाइन देखने को मिला है। दो हज़ार आठ सौ इकतीस करोड़ का मुनाफा इन्होंने कमाया है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में तीन हज़ार एक सौ पाँच करोड़ हुआ करता था। मतलब कुल मिलाकर तकरीबन नौ परसेंट की गिरावट आई है इनके प्रॉफिट्स में। अगर हम बात करें इनका ईपीएस तो वहां पर भी डिक्लाइन आया है, चौरासी के आसपास रहा है ईपीएस, जो पहले बानवे तिरानवे के आसपास हुआ करता था। अगर मैं आपको कंपनी के बारे में डिटेल में दिखाऊं तो यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि अगर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करो, दिसंबर से कंपेयर करो, तब तो शानदार रेवेन्यू है, क्योंकि दिसंबर में पाँच हज़ार छः सौ पैंसठ करोड़ का रेवेन्यू था, जो इस बार बढ़ के तकरीबन बारह हज़ार पाँच सौ करोड़ हुआ है। लेकिन पिछले साल के मुकाबले कोई उतना बड़ा जंप नहीं है, लेकिन बड़ी अपडेट आई है प्रॉफिट को लेकर।
देखिए, इससे पहले के क्वार्टर में अगर हम देखें तो 1155 करोड़ के आसपास का मुनाफा था, जो बढ़ के 2831 करोड़ रहा है। हालांकि इससे पहले के मतलब पिछले साल इसी क्वार्टर में 3000 करोड़ से भी ज़्यादा का था। मतलब पिछले क्वार्टर से कंपेयर करोगे दिसंबर से तो नतीजे बहुत अच्छे लगेंगे आपको, लेकिन पिछले साल से कंपेयर करोगे तो थोड़ा सा डिक्लाइन वाला मोड है। जहाँ तक अगर हम बात करें Hindustan Aeronautics की तो बेहतर तेज़ी है। एक महीने में साढ़े सात परसेंट की रफ्तार पकड़ी है, छः महीने में इक्कीस परसेंट, एक साल में हंड्रेड परसेंट डबल हो चुका है पैसा यहाँ पर, और तीन साल में चार सौ पचहत्तर परसेंट, तकरीबन पाँच गुना पैसा बना है तीन साल के अंदर। तो अच्छी बात है। कंपनी का जो पी रेशियो है वो भी काफ़ी अच्छा है, सोलह के आसपास का, जो कि इंडस्ट्री पी से कम है। ये एक पॉजिटिव चीज़ है। देखिए, सारी अच्छी चीज़ है, नेगेटिव चीज़ अभी के लिए इस कंपनी में कुछ भी नहीं है। हालांकि हाँ, एक बड़े ब्रेकआउट की तरफ भाग ज़रूर रहा है, तो कहीं ना कहीं एक लेवल बीच में ऐसा बनेगा ज़रूर कि जहां से ये रुकेगा, अटकेगा, थमेगा और उसके बाद एक बड़ी तेज़ी के लिए भागेगा। लेकिन अभी मुझे लगता है कि जो रिजल्ट्स आए हैं वो उतने अच्छे नहीं, लेकिन उतने बुरे भी नहीं हैं। तो इस रेंज के आसपास कंसोलिडेट करना चाहिए। ये थोड़ा बहुत करेक्शन अगर बनेगा तो ऐड करने के मौके बनेंगे। इसका अगर हम एवरेज आरओई भी देखा जाए तो तीन साल का अच्छा रहा है, तकरीबन पच्चीस के आसपास देखने को मिल रहा है। लार्ज कैप कंपनी है, एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है, बेहतर चीज़ है ये। कंपनी के बारे में अगर हम डिविडेंड की बात करें तो अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर है ये। तो इसी साल अगर हम देखें तो ऑलरेडी ये बीस रुपए का डिविडेंड आपको पे कर चुका है। इससे पहले के साल में दो हज़ार बाईस में देखें तो बीस रुपए का पे किया था, दो बार हालांकि तब पे किया था, पहले दस रुपये का, पहले सॉरी तीन बार पे किया था, पहले छब्बीस रुपये, फिर दस रुपये, फिर बीस रुपये। इस बार ऑलरेडी बीस रुपये का डिविडेंड पे कर चुका है और अभी नेक्स्ट क्वार्टर में शायद दोबारा अनाउंसमेंट हो सकती है या फिर बीच में कभी भी अनाउंसमेंट हो जाएगी इनके डिविडेंड को लेकर। रिजल्ट्स जो आए हैं वो अच्छे हैं, ख़राब नहीं है, लेकिन हाँ पहली चीज़ ये भी है कि उतने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी भी नतीजे नहीं आए हैं। और अगर हम देखें तो जनरली मार्च क्वार्टर में आपको बड़ा रेवेन्यू देखने को मिलता है, क्योंकि अगर आप इससे पहले देखें तो मार्च दो हज़ार बाईस में ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ का रेवेन्यू था, उसके बाद रेवेन्यू घट गया सीधा तीन हज़ार छः सौ बाईस करोड़, उसके बाद थोड़ा सा बढ़ा लेकिन पाँच हज़ार करोड़ रहा, फिर पाँच हज़ार छः सौ पैंसठ करोड़ करोड़। मतलब देखो यार, एक चीज़ है कि जो मार्च क्वार्टर होता है उसमें कई सारे बड़े प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट होती है, क्योंकि बजट आ जाता है डेफिनेटली, तो कई सारे बड़े प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट होती है और तब कहीं ना कहीं एक बड़ा अनाउंसमेंट के जरिए बड़ा पैसा मिलता है। और मुझे लगता है कि इसीलिए जो रेवेन्यू है वो मार्च क्वार्टर में ज़्यादा देखने को मिल जाता है, जैसे जैसे कि इस बार भी बारह हज़ार पाँच सौ करोड़ का आसपास का रेवेन्यू रहा। अब मुझे हैरानी नहीं होगी कि उसके बाद के जून और सितंबर क्वार्टर में बारह हज़ार से छः सात छः या सात हज़ार करोड़ के रेवेन्यू आपको नेक्स्ट क्वार्टर में देखने को अगर मिलते हैं तो, क्योंकि पैटर्न तो वही रहा है। देखते हैं क्या होता है, लेकिन यहाँ पर प्रॉफिट वाइज भी सेम चीज़ है।
अब देखिए 3000 करोड़ का प्रॉफिट था, बाद में घट के 600 करोड़ रहा, फिर 1200 करोड़ रहा, फिर 1100 करोड़ के आसपास का रहा। इस बार डेफिनेटली अच्छा ज़रूर है, लेकिन फिर भी आपको अगर पिछले कुछ क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन पिछले साल से कंपेयर करोगे तो कम लगेगा। यहाँ पर कंपनी सरकारी कंपनी है और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी के बारे में तो प्रमोटर के पास 71.65% की होल्डिंग एक्चुअली में, में अपनी होल्डिंग कम करी है एच एल एच एल में, और ऑफर फॉर सेल भी यहाँ पर आया था। एक भी शेयर गिरवी नहीं है। पब्लिक के पास 5.34% की होल्डिंग है। यहाँ पर एफ आई के पास 9.07% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड्स भी यहाँ पर 8.84% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। इंश्योरेंस कंपनी 4.55% की होल्डिंग पर है। और देखा जाए तो सिर्फ इंश्योरेंस कंपनी ही है जिन्होंने बिकवाली करी है दिसंबर के क्वार्टर के मुकाबले, वरना म्यूचुअल फंड्स ने खरीदारी करी है। जो पहले 7.42% की होल्डिंग थी वो बढ़कर 8.84 पर आ गई। इतना ही नहीं, अगर हम बात करें एफ आई की फॉरेन पोर्टफोलियो की तो उन लोगों ने भी बड़ी खरीदारी करी है, पब्लिक ने भी थोड़ी बहुत खरीदारी करी है। प्रमोटर ने तो हालांकि अपनी क्वांटिटी थोड़ी सी कम करी है, जो सेबी का रूल है कि 75% से ज़्यादा की होल्डिंग नहीं होनी चाहिए, तो उसी के ज़रिए अपनी क्वांटिटी कम करी है और एक बड़ा पैसा गवर्नमेंट को मिला भी था इस शेयर बेचने के ज़रिए। देखिए ओवरऑल मैं मान के चल रहा हूँ कि Hindustan Aeronautics कंपनी है तो दमदार डेफिनेटली, और आने वाले दौर में गवर्नमेंट जो है वो डिफेंस पे ज़्यादा स्पेंडिंग करती नज़र आएगी। डिफेंस पे काफ़ी बड़ी स्पेंडिंग गवर्नमेंट करती नज़र आएगी। और कहीं ना कहीं पहले क्या था कि जो डिफेंस को लेकर अगर हम देखें तो बाहर से चीज़ें मंगवाई जाती थी, लेकिन अभी make in India made in India की जहाँ तक बात है तो बड़ा पैसा वहाँ पे खर्च किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं Hindustan Aeronautics की मैं बात करूँ तो पैसा मिल सकता है इनको। बड़े बड़े प्रोजेक्ट ऑलरेडी मिले हैं जिसके मैं जिसको लेकर पिछले कुछ महीनों में मैंने कई सारी अपडेट्स भी दी है कि कौन कौन से प्रोजेक्ट इनको मिले हैं। तो अगेन कहूँगा कंपनी ख़राब नहीं है, अच्छी कंपनी है, लेकिन जो रिजल्ट्स आए हैं वो अगर पिछले साल से कंपेयर करोगे तो उतने अच्छे नहीं लगेंगे आपको। पिछले कुछ क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो बहुत अच्छे लगेंगे। तो यही कहूँगा कि एवरेज है, ना ही उतने अच्छे ना ही उतने बुरे हैं। तो जब मंडे को बाज़ार खुलेगा तो शेयर प्राइस में, में उतनी बड़ी हलचल मुझे नहीं लगता कि देखने को मिलेगी। 1-2% अप्स एंड डाउन ही आपको देखने को मिल सकता है। कोई उतना बड़ा मैं अनएक्सपेक्टेड चीज़ यहाँ पर मान के नहीं चल रहा हूँ। तो यही कहूँगा अगर आपके पास है तो रखे रहो। मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँगा यहाँ पर, शॉर्ट टर्म की नहीं। लॉन्ग टर्म के लिहाज से पोर्टफोलियो में रखने लायक शेयर है। और अगर मान लीजिए कि यहाँ पर करेक्शन आता है, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत आना चाहिए, तो खरीदारी के मौके 2500 से 2700 रुपये के आसपास अगर ये शेयर मिलता है तो वहाँ पर खरीदारी के मौके भी बनते हुए नज़र आ सकते हैं। तो नज़र होनी चाहिए आपकी इस कंपनी के ऊपर। इसके अलावा जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, अगर आप भी उसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Hindustan Aeronautics के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.